Hello and welcome to MM academy. मैं हूं Shashank Lakhera. नाउ बिल्कुल ठीक पढ़ रहा हूं आप थंबनेल में कि पाकिस्तान में बहुत ही बड़ा बवाल हुआ है और balochistan liberation army ने पाकिस्तान के एक आर्मी ऑफिसर को यानी लेफ्टिनेंट कर्नल को पहले तो किडनैप किया, उसके बाद जो है जान से मार दिया। और देखो ये पूरा इंसिडेंट हुआ है कल या परसों में, हाल ही में जो है इस पे न्यूज़ आई है। और देखो अभी तक पाकिस्तान की सरकार ने यहाँ पे कोई भी अपनी स्टेटमेंट नहीं दी। जो बलूचिस्तान प्रोविंस के चीफ मिनिस्टर उन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि हाँ हाँ कंडेम्प्ट करते हैं, ये बिल्कुल यहाँ पे गलत है, इस तरीके के इवेंट जो है बिल्कुल यहाँ पे नहीं होने चाहिए। लेकिन देखो आज के समय में बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट कह सकता हूँ कि पाकिस्तान सिविल वॉर की तरफ बढ़ रहा है। कभी भी पाकिस्तान में जो है सिविल वॉर शुरू हो सकते हैं, जिस तरह की सिचुएशन जो है अभी बन रही है। देखो ये तो बलूचिस्तान वाली कहानी है, लेकिन अगर आप एंटायर पाकिस्तान में देखोगे ना तो आपको मेजर शॉर्टेज देखने को मिलेगी। पाकिस्तान ऑलरेडी इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहा है, इनके पास खाने की प्रॉपर व्यवस्था है नहीं, लोगों के पास यहाँ पे किताबें हैं नहीं, पढ़ वो पा नहीं रहे हैं। तो मेनली पाकिस्तान की सिचुएशन जो है आपको बहुत ही ख़राब देखने को मिलेगी। इस पे आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, ये डेली पाकिस्तान का आर्टिकल है। Lieutenant colonel like abducted Pakistan army officer found dead in Balochistan. इसके अलावा ये भी article Balochistan national court award death sentence to Pakistan army colonel for war crimes in Balochistan. तो मेनली इनको इसलिए यहाँ पे डेथ सेंटेंस दिया गया कि इन्होंने जो है वॉर काम किया है। बेसिकली ये बलूचिस्तान में जो है काफ़ी सारे नरसंहार करते हैं। और देखो कई रिपोर्ट भी यहाँ पे पब्लिश हुई है जो यहाँ पे ये कहते हैं कि पाकिस्तान की जो आर्मी है वो बलूचिस्तान के जो लोग हैं उनको काफ़ी ज़्यादा परेशान करती है। ये balochistan liberation army से तो परेशान है ही, जो वहाँ पे और भी ग्रुप्स रहते हैं ना, बलोच पीपल्स के अलावा और भी लोग रहते होंगे, तो जो balochistan liberation army है वो उनको परेशान करती है। इसके अलावा पाकिस्तान की आर्मी भी जो है काफ़ी सारे क्रूरता वाले काम करती है, यहाँ पे किडनैप कर लेना, रेप कर देती है। तो मेनली कई सारी प्रॉब्लम्स जो है आपको बलूचिस्तान वाले प्रोविंस में देखने को मिलेगी। इसलिए बलूचिस्तान का जो प्रोविंस है वो कंटिन्यूसली लोग यहाँ पे ये बोलते हैं कि भैया हमको जो है फ्री कर दो, हम चाहते कि हम अपना अलग देश बना लें। और देखो इसका रीज़न भी है, वो रीज़न जो है मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और देखो रिसेंटली the guardian ने एक आर्टिकल भी यहाँ पे पब्लिश किया था जो ये कहता है कि बलूचिस्तान में करीब 5000 से ज़्यादा लोग जो है मिसिंग है। एक जो सम्मी दीन बलोच है वो यहाँ पे ये कहता है कि मुझे मेरे पिता वापस चाहिए, मेरे पिता जो है कई साल से लापता है। ये यहाँ पे कराची भी गया, मतलब ये इस्लामाबाद भी गया जो पाकिस्तानी कैपिटल है, पैदल चल के बलूचिस्तान से कई किलोमीटर ये पैदल चला, वहाँ तक पहुँचा भी कैसे करके, लेकिन वहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ। पुलिस के पास गया, पुलिस ने जो है इसको भगा दिया। इसके अलावा इसकी बहन भी थी, उसको भी जो है मारा गया। तो मेनली बलूचिस्तान में अगर आप देखोगे तो आपको सिक्योरिटी का सबसे ज़्यादा इशू देखने को मिलेगा। डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में कि एक्चुअली में पाकिस्तान में चल क्या रहा है और ये जो पूरा इवेंट हुआ है ना, इसने पूरी पाकिस्तान की सरकार को जो है हिला के रख दिया है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हो। ना देखो आज के समय पाकिस्तान के जो आर्मी ऑफिसर हैं, जिनको बाजवा के नाम से जाना जाता है, इसके अलावा जो शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो दोनों हिल चुके हैं। अब जिस तरीके का ये पूरा इंसिडेंट हुआ है ना, इसके बाद ये लोग शौक पे हैं। अब ये सोच रहे हैं कि हम क्या करें। जिस तरीके का इवेंट हुआ, पाकिस्तान के एक आर्मी ऑफिसर को मारा गया। देखो ये लेफ्टिनेंट कर्नल थे, लेफ्टिनेंट कर्नल को जो है मारा गया और ये काफ़ी शॉकिंग इवेंट है। अब पाकिस्तान की जो अथॉरिटीज़ हैं वो आज समय टर्बुलेंट में है। जो पूरा इंसिडेंट बलूचिस्तान प्रोविंस में हुआ, एक सीनियर सर्विंग मिलिट्री ऑफिसर की बॉडी पाई गई और देखो इसके दो दिन पहले इस इंसान को किडनैप किया गया। जो इंसर्जेंट ग्रुप है ना, उन्होंने पहले यहाँ पे इनको किडनैप किया, उसके बाद इनको मार दिया। और देखो पाकिस्तान के जो आर्मी ऑफिसर हैं लेफ्टिनेंट कर्नल लाइक मिर्जा, इनको जो टेरर आउटफिट्स हैं उन्होंने यहाँ पे किडनैप किया है और उसके बाद इनको मार दिया। अब लोकल मीडिया तो यहाँ पे यही बताता है कि जो मिलिटेंट्स हैं balochistan liberation army के, उन्होंने जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है कि जी हाँ, जो लेफ्टिनेंट कर्नल लाइक है उनको हमने मारा है, ज़ाहिरत बलूचिस्तान से पहले हमने जो है इनको उठाया, उसके बाद जो है हमने यहाँ पे मार दिया। और देखो इनका कहना यहाँ पे ऐसा है balochistan liberation army का कि पहले तो इन्होंने यहाँ पे कन्फेस किया कि भैया हाँ, मैंने जो है कई सारी यहाँ पे किलिंग्स की है, मैंने जो है यहाँ पे गलत किया है। इसके बाद जो बलोच का कोर्ट है वो यहाँ पे ये कहता है कि हाँ, ये आर्मी ऑफिसर जो है गलत है, तो इनको जो है डेथ सेंटेंस दे दिया गया। ना देखो ये पूरा इवेंट हुआ है 12 जुलाई 2022 को। balochistan liberation army जो स्पेशल फोर्स है, इन्होंने एक ऑपरेशन को जो है लॉन्च किया और बेसिकली जो जियारत बलूचिस्तान प्रोविंस में जो है ये पूरा ऑपरेशन आपको देखने को मिलेगा। अब लेफ्टिनेंट कर्नल लाइक बेग मिर्जा इनको जो है अरेस्ट किया गया। इसके बाद जो लेफ्टिनेंट कर्नल लाइक हैं इनको भी यहाँ पे अरेस्ट किया गया, जो कि 12 आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट में सर्व करते हैं पाकिस्तान आर्मी के। इसके अलावा ये पहले कमांडिंग पोजीशन पे भी रहे पाकिस्तान रेंजर्स में। अब देखो प्रेजेंटली हुआ क्या कि ये पाकिस्तान मिलिट्री इंटेलिजेंस में जो है काम करते हैं। इसके अलावा जो डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है क्वेटा में, उनमें ये कवर ऑफिसर का जो है रोल यहाँ पे प्ले करते हैं पाकिस्तान आर्मी में। अब हुआ क्या कि इनको ये जो आप देख रहे हो ना, ये क्वेटा के पास इनको जो है यहाँ पे अरेस्ट किया गया और यहाँ पे इनको जो है मार दिया गया। देखो एक तरीके से यहाँ पे इनको किडनैप किया गया और ये जो पूरा आप एरिया देख रहे हो ना, ये बलूचिस्तान प्रोविंस का है। बलूचिस्तान में ये देखोगे बलूचिस्तान की जो कैपिटल है वो है क्वेटा। अब देखो मेनली होता क्या है, कि बलूचिस्तान जो है ना, ये काफ़ी रिच एरिया है। पाकिस्तान पूरा यहाँ पे गैस को जो है यहाँ पे निकालता है, काफ़ी मिनरल्स हैं यहाँ पे, काफ़ी सारे रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज, नेचुरल गैस हैं। पाकिस्तान इन सबको यहाँ से निकालता है और उससे जो भी कमाई होती है वो बाकी के पाकिस्तान में लगाता है, मतलब इस्लामाबाद कराची में लगाता है, लेकिन वो बलूच पीपल के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं करता। अब बलूच पीपल यहाँ पे ये कहते हैं कि भाई ये तो गलत है, पूरा पैसा आप यहीं से कमाते हो और हमारे लिए जो है एक भी रुपये यहाँ पे खर्च नहीं करते हो। और देखो कहीं ना कहीं बलूचिस्तान पीपल को जो है एक तरीके का टॉर्चर भी फेस करना पड़ता है, इनको डिस्क्रिमिनेशन भी फेस करना पड़ता है। तो मेनली बलूचिस्तान के लोग यहाँ पे ये बोलते हैं कि भैया हमको जो है फ्री कर दो, हमको पाकिस्तान के साथ नहीं रहना। और देखो एक पॉइंट मैं आपको और बताता हूँ कि इसी एरिया में चाइना ने जो है मेजर इन्वेस्टमेंट करके रखी हुई है, बिलियंस ऑफ डॉलर जो है चाइना ने बलूचिस्तान प्रोविंस में इन्वेस्ट करके रखे हुए हैं। और आज के समय चाइना का खुद का जो प्रोजेक्ट है ना वो खतरे में है। अब वो इसलिए है क्योंकि आपको पता होगा कि रिसेंट डेज में कई सारे बम ब्लास्ट हुए पाकिस्तान में। अब इन सबको देखते हुए चाइना के जो नागरिक है ना वो यहाँ पे डर रहे हैं और चाइना के नागरिकों को भी जो है यहाँ पे टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि इन सब एरियाज में अगर आप देखो तो चाइना यहाँ पे डैम बना रहा है और चाइना की मेजर इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिलेगी। तो एक तरीके से जो बलूचिस्तान के लोग हैं वो यहाँ पे ये सोचते हैं कि चाइना हम पे इतना मेहरबान क्यों है, कभी ना कभी चाइना इन सब पार्ट को जो है हड़प भी सकता है। तो मेनली कहीं ना कहीं आप देखोगे तो पाकिस्तान के लोग भी जो हैं, जो बलूचिस्तान के लोग हैं, वो मेनली चाइना से नफरत भी करते हैं ना। अब अगर हम बात करें प्रेजेंट सिचुएशन की, तो यहाँ पे हुआ क्या कि लेफ्टिनेंट लाइक बेग मिर्जा जो है ये प्राइमरी टारगेट रहा है। कई दिनों से जो balochistan liberation army है वो यहाँ पे इनको टारगेट कर रही है, मतलब इंटेलिजेंस जो यूनिट है वो इनको टारगेट कर रही थी। और 12 जुलाई को जो है इनने पूरा मूवमेंट को कंडक्ट किया। इन्होंने फाइनली जो है जो कर्नल बेग मिर्जा है उनको यहाँ पे अरेस्ट किया। और देखो ये पूरा इवेंट जब हुआ है जब यहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा कम था, मतलब पब्लिक जो है बहुत ज़्यादा कम थी, तब इनको अरेस्ट कर लिया गया और इसके बाद इनको मार दिया गया। फाइनली जो है पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, पाकिस्तान की जो आर्मी है, उनको यहाँ पे इनकी डेड बॉडी मिली। उसके बाद पाकिस्तान की आर्मी ने जो है यहाँ पे ऑपरेशन लॉन्च किया, तुरंत जो है यहाँ पे हेलीकॉप्टर भेजा गया। और देखो इनके फैमिली मेंबर्स भी इनके साथ थे, लेकिन उनके साथ जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं किया गया। ऐसा जो है बीएलए, बलूचिस्तान जो लिबरेशन आर्मी है, उसका यहाँ पे कहना है। अब देखो रिसेंटली अगर आप देखो कि कई सारे दिनों में तो बलूचिस्तान के लोग जो हैं वो काफ़ी हद तक प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पाकिस्तान में सिविल वॉर की स्थिति जो है वो बढ़ती जा रही है। अब देखो एक जो बच्चा है उसने यहाँ पे एक स्टेटमेंट भी दी, उसने यहाँ पे ये कहा कि मैं प्रोटेस्ट कर रहा हूँ अपने पिता के लिए, डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच के लिए। क्यों? क्योंकि मैं जब यहाँ पे खुददार हॉस्पिटल में था, जो हॉस्पिटल आपको खुददार में देखने को मिलेगा बलूचिस्तान में, उनको यहाँ पे एबडक्ट कर लिया गया।
ठीक है, 28 जून 2009 की ये बात है। उसके बाद मैं एक एक्टिविस्ट बन गया और आज के समय मैं अपनी वॉइस जो है क्राइम के अगेंस्ट में यहाँ पे उठाता हूँ। बलूचिस्तान में करीब 5000 से भी ज़्यादा लोग मिसिंग हैं। अब देखो, कहीं ना कहीं balochistan liberation army वाले भी इनको मार देते हैं, कहीं ना कहीं पाकिस्तान की आर्मी भी जो है इनको मार देती है। जी हाँ, जो लोग यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो पाकिस्तान आर्मी जो है कहीं ना कहीं उनको मार देती है। तो मेनली अगर आप विकीपीडिया पे भी सर्च करोगे ना कि बलूचिस्तान में किस तरीके का ह्यूमन वायलेशन होता है, तो आपको कई सारे आर्टिकल देखने को मिलेंगे। ये आर्टिकल वहीं का है। एक जर्नलिस्ट जो अहमद रशीद यहाँ पे 2014 में इन्होंने लिखा भी कि एक एस्टिमेट के हिसाब से बलूचिस्तान में कई सारे लोग जो है डिसअपियर होते जा रहे हैं और करीब 100 से लेके 1000 के बीच में ये आंकड़ा है। अब देखो, voice of Baloch missing person जो है इनके हिसाब से करीब 5228 जो बलोच लोग हैं वो मिसिंग है 2001 से लेके 2017 तक। ना अभी चल रहा है 2022, तो बाकी का अगर आप डेटा देखोगे तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम जो है देखने को मिलेगी। और देखो, ये जो लड़का है ना जो एक्टिविस्ट बना, इसकी बहन जो महिला बलोच है उसने भी यहाँ पे स्टेटमेंट दी। उसने यहाँ पे ये कहा कि पुलिस जो है कई बार हमको मारती है, अगर हम पूछने जाते हैं कि हमारे पिताजी कहाँ हैं, वो वापस आएंगे या नहीं आएंगे, तो पुलिस ने जो है इनका फ़ोन यहाँ पे छुड़ा लिया। ये यहाँ पे वीडियो बना रही थी उस समय। इसके अलावा इनको जो है रोड पे फेंक दिया गया और ये जो पूरी चीज़ें हैं उसको कैमरे में रिकॉर्ड किया गया और इस वीडियो को जो है ओपनली यहाँ पे शेयर किया गया। लेकिन देखो, पाकिस्तान की सरकार को जो है कोई भी यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं आपको बता रहा हूँ, बलूचिस्तान में जो ये भी हो रहा है ना, आने वाले समय में पाकिस्तान की जो सरकार है उसको ये बहुत भारी पड़ने वाला है, क्योंकि सिंपली एक तरीके से जो सिविल वॉर है उसकी शुरुआत जो है पाकिस्तान में हो, हो चुकी है और आने वाले मुश्किल से एक या दो साल में आप देखोगे कि मेजर रिवॉल्ट जो है हमको बलूचिस्तान में देखने को मिल रहा है। और बलूचिस्तान में ही नहीं, पाकिस्तान के जो और भी पार्ट्स हैं वहाँ आपको जो है प्रोटेस्ट दिखना शुरू हो जाएगा। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।